किसान भाइयों राम राम। मैं Ram Kripa Krishi Farm में आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, प्राकृतिक खेती करने के पहले हमें प्रकृति को समझना पड़ेगा और प्रकृति का सिस्टम कैसे काम करता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। किसान भाइयों, प्रकृति का सिस्टम कैसे काम करता है इसकी जानकारी मैंने यूट्यूब के माध्यम से ली है, रामायण से ली है, गीता से ली है, नारायण शास्त्र से ली है। और जो मैंने मेरे जीवन में जो अनुभव किया है कि यह सिस्टम कैसे काम करता है, जब मैंने उस पर काम किया तो उसके एकदम चौंकाने वाले रिजल्ट मेरे सामने आए, जिससे मेरा जीवन ही बदल गया और मैं आज वही आपके साथ साझा करने वाला हूँ। किसान भाइयों, प्रकृति के सिस्टम को समझने के लिए हमको सबसे पहले प्रकृति के आगे पूरी तरह समर्पित होना पड़ेगा, ऊपर वाले के आगे समर्पित होना पड़ेगा। और किसान भाइयों, ऊपर वाले के आगे जब हम पूरी तरह हथियार डाल देंगे, पूरी तरह समर्पित हो जाएंगे, तो एक असीम शांति का हमारे अंदर अनुभव होगा। और किसान भाइयों, एक सकारात्मक सोच रखने से उसके कैसे कैसे बेनिफिट आते हैं वह भी मैं तुमसे साझा करने जा रहा हूँ। किसान भाइयों, जब हम सकारात्मक सोचते हैं तो हर काम के रिजल्ट हमें सकारात्मक रूप से कहीं गुना होकर मिलते हैं। और ये मैंने मेरे जीवन पर अनुभव किया हुआ है। पहले मैं भी नकारात्मक सोचता रहता था, हर चीज़ को कोसता रहता था, उसी के दुष्परिणाम प्रकृति हमको कहीं गुना करके वह मुझ तक आता रहता था। जब मेरी जानकारी में आया कि प्रकृति का सिस्टम कैसे काम करता है, उस दिन से आज दिन तक मैं हमेशा सकारात्मक सोचता हूँ, सकारात्मक शब्दों का उपयोग करता हूँ, जिसके फलस्वरूप आज मेरा जीवन ही बदल गया है।
किसान भाइयों, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देने जा रहा हूँ कि हमको ऊपर वाले पर भरोसा करके, विश्वास करके और अपने आप पर विश्वास करके, माँ प्रकृति पर विश्वास करके एक सकारात्मक सोच के साथ जीवन जीना है और तभी हम एक बेहतर जीवन जी पाएंगे और एक असीम शांति का अनुभव हमारे अंदर तभी होगा। किसान भाइयों, उसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता तक नहीं हिल सकता। यह एक अटल सत्य है, फिर भी हम उसे मानने को तैयार नहीं है। किसान भाइयों, हम जो रासायनिक केमिकल खेती कर रहे हैं उस पर हमको विश्वास है, पर उस ऊपर वाले पर विश्वास नहीं है, उसके ये प्रकृति माँ पर विश्वास नहीं है और हम कहीं ना कहीं डर रहे हैं। किसान भाइयों, हम रात दिन एक नकारात्मक सोच अपने अंदर रखते हैं और हम जो काम कर रहे हैं उसमें अगर हमको सफलता नहीं मिल रही है तो हम उस काम को रात दिन कोसते रहते हैं। जैसे हमारे बहुत सारे किसान भाई हमारी खेती को कोसते रहते हैं, खेती में घाटा है, घाटा है, घाटा है, तो हमारी माँ प्रकृति उसे कहीं गुना कर कर हम तक पहुंचा रही है, तो कहीं गुना होकर घाटा हमारे सामने आ रहा है। किसान भाइयों, जिस दिन हमारी सोच बदल गई और जिस दिन से हमने चालू कर दिया कि मेरी खेती में खूब बरकत है, खूब बढ़ोतरी है, उस दिन बरकत बढ़ोतरी को रोकने वाला कोई नहीं है। इसलिए हमेशा सकारात्मक सोच रखें, वाणी में संयम रखें, सकारात्मक शब्दों का ही उपयोग करें। किसान भाइयों, हम नकारात्मक सोचकर दुष्परिणाम की ओर जा रहे हैं, इसलिए मेरा आपसे फिर से निवेदन है कि हमेशा सकारात्मक सोच रखें। किसान भाइयों, रासायनिक केमिकल खेती के दुष्परिणाम आप भी अच्छे से जानते हैं और मैंने भी उसको भोगा हुआ है। पर किसान भाइयों, प्राकृतिक खेती के क्या-क्या बेनिफिट है उससे मैं आपको अवगत कराने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले मैं भी परंपरागत खेती करता था, मिर्च की खेती करता था, जिसमें अनाधुन में रासायनिक केमिकल मेरे खेत पर डालता था, जिसका दुष्परिणाम यह निकला कि मेरी खेती दिन ब दिन खराब होती गई, उत्पादन गिरता गया, खर्च बढ़ता गया और मैं पूरी तरह से कर्ज के दलदल में उतरता गया। किसान भाइयों, कहीं ना कहीं मैं बहुत ही विचलित था, बहुत टेंशन में रहता था और मुझे कहीं समझ नहीं पड़ रहा था। पर किसान भाइयों, जिस पर उसकी कृपा होती है उसे कहीं ना कहीं से मार्गदर्शन मिल ही जाता है। तो मुझे भी प्राकृतिक खेती का मार्गदर्शन मिला और जब मैंने उस पर डरते हुए काम किया तो मैंने पहले पच्चीस पिचहत्तर का रेशो किया, तो उससे मुझे बहुत बढ़िया बेनिफिट आए। फिर मैंने 50-50 का रेशो किया और 2018 से मैं पूरी तरह प्राकृतिक खेती करने लग गया हूँ। और किसान भाइयों, शायद आपको विश्वास हो या ना हो, पर प्राकृतिक खेती करने से आज मैं बहुत ही सुखी हूँ। मेरी ज़मीन की उत्पादन क्षमता बहुत बेहतरीन है। आज मेरे पास में सात, साढ़े सात एकड़ खेत है, जिसमें मैं पूरे में बागवानी कर रहा हूँ और उसमें मैं क्या-क्या कर रहा हूँ, कैसे प्राकृतिक खेती कर रहा हूँ और मैंने अभी तक क्या-क्या किया है, वह सब मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको और आगे नई नई जो भी मेरे पास में जानकारियाँ है, जो अनुभव है, वह सब आपसे साझा करता रहूँगा। पर किसान भाइयों, प्राकृतिक खेती करने से आज मैं एक सफल व्यक्ति की गणना में आ गया हूँ। कर्ज के दलदल से मैं बाहर हो गया हूँ और आज मेरे पास लाखों की इनकम है। एक समय था जब पैसे के किल्लत के वजह से मैं गोबर खाद तक अपने खेत में नहीं डाल पाता था और मैंने तीन साल कचरे की मल्चिंग कर कर के उससे कंपोस्ट बना बना जो काम किया है वह सब भी आगे मैं और आपसे साझा करता रहूँगा। किसान भाइयों, एक मन बनाकर संकल्प करके हमको प्राकृतिक खेती करनी पड़ेगी। ऊपर वाले पर एक अटूट विश्वास के साथ हमको काम करना पड़ेगा। जो हमारी सोच है, हम हमेशा छोटा सोचते हैं, पर मेरे भाइयों, जहाँ तक हम सोच सकते हैं वहाँ तक हम पहुँच भी सकते हैं, यह भी एक अटल सत्य है। इसलिए एक बड़ी सोच के साथ, सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। किसान भाइयों, प्रकृति का सिस्टम कैसे काम करता है उसके बारे में एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ, जो मैंने मेरे जीवन में अनुभव किया है। किसान भाइयों, और यह जानकारी मुझे किताबों के माध्यम से मिली है, मोटिवेशनल वीडियो के माध्यम से मिली है, जो मैं आपसे साझा करने जा रहा हूँ। जो लोग अमीर है वो और अमीर होते जा रहे हैं और जो लोग गरीब है वो और गरीब होते जा रहे हैं। इसके पीछे भी हमारी सोच का ही कारण है, क्योंकि गरीब आदमी गरीबी की तरह ही सोचता है और अमीर आदमी अमीरी की तरफ ही सोचता है। वह अपने समय का सही सदुपयोग करता है और गरीब आदमी अपने समय का दुरुपयोग करता है। किसान भाइयों, जब हम समय की कद्र करना चालू कर देंगे तो वह दिन दूर नहीं है जब समय भी हमारी कद्र बनाकर छोड़ेगा। किसान भाइयों, अमीर उसके अमीर और गरीब के लिए ऊपर वाले ने समान व्यवस्था रखी है, पर अमीर उसके समय का सही सदुपयोग करता है। और जब हम दिन भर अपनी फील्ड से काम करके घर पे जाते हैं, खाना माना खा के हम चाहे तो टीवी के सामने अपना टाइम बर्बाद करते हैं या चौपाल पर बैठकर इसकी उसकी करते हैं। पर किसान भाइयों, हमें एक गोल बनाकर चलना होगा, एक लक्ष्य बनाकर चलना होगा और उस लक्ष्य पर हमें फोकस बना के काम करना होगा। जो हम समय फालतू में बर्बाद कर रहे हैं उस समय को हमें बढ़िया से मैनेज करना होगा, तभी हम एक सफल व्यक्ति बनकर सामने आ सकते हैं। सफलता अगर जल्दी हासिल हो जाती तो इस दुनिया में सभी लोग सफल होते। किसान भाइयों, मैंने जो मेरे जीवन में अनुभव किया है वह सब मैं इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाना चाह रहा हूं। आगे और भी जो जो मेरे पास में जानकारियां है, जो अनुभव है, ऊपर वाले की कृपा से जो कुछ मुझे मिला है, मैं उसको बांटने का काम कर रहा हूँ। मेरी सोच है अगर मेरे प्रयास से किसी एक भी किसान भाई का मन जागरूक हो जाए और रासायनिक केमिकल खेती को छोड़कर प्राकृतिक खेती की ओर आ जाए तो मैं मेरा जीवन सफल समझूं। इसके बाद भी और जो जो मेरे पास में नई नई जानकारी आती रहेगी, जो मेरे जीवन में मैंने अनुभव किया है वह सब मैं आपसे आगे साझा करता रहूँगा। धन्यवाद।